Hello friends, welcome to my channel. आज हम कली वाले कुर्ते की कटिंग करेंगे। तो यहाँ पर देखिए हमने कपड़े को लंबाई में फोल्ड करके रखा है। ये देखिए यहाँ पर डबल फोल्ड है। अभी हम इसको इस तरह से फोल्ड कर लेंगे। तो इस तरह से इसको उठा के हम फोल्ड करेंगे तो ये हो गया हमारा फोर फोल्ड। तो देखिए यहाँ पर ओपन साइड है और यहाँ पर फोल्ड साइड है। और कुर्ती की लेंथ मैंने ली है फोर्टी फोर इंच। तो यहाँ पर हम शोल्डर लेंगे तो जितना आप शोल्डर लेते हो उसका भी आपको हाफ़ लेना है यहाँ पर। तो शोल्डर है मेरा सेवन इंच तो उसका हम हाफ़ लेंगे साढ़े तीन इंच पर। और प्लस यहाँ पर हाफ़ इंच हम एक्स्ट्रा लेंगे क्योंकि कलियों को हमें अटैच करने के लिए हाफ़ इंच मार्जिन लगेगा। तो फोर इंच पर मैं इस तरह से निशान लगा लूँगी। अभी यहाँ से हमें नीचे की तरफ़ सेवनटीन इंच पर निशान लगाना है। सभी साइज़ के लिए आपको सेवनटीन इंच ही मार्क करना है। और यहाँ पर स्ट्रेट लाइन ड्रा कर लेनी है। अभी यहाँ पर बॉटम में हमें इसके सेंटर पे मार्क करना है। ये जो पूरा कपड़ा है इसके सेंटर पे हमें निशान लगाना है। तो मेरा यहाँ पर साढ़े नौ इंच आ रहा है तो मैं यहाँ पर इसके सेंटर पे मार्क कर लूँगी। और उसके बाद इन दोनों निशानों को हम तिरछा जोड़ देंगे। और अभी हम इसकी यहाँ से कटिंग कर लेंगे। तो देखिए हमने कटिंग कर ली है। अभी इस पार्ट को उठा के हम इस तरफ़ कर लेंगे। तो देखिए इस तरह से हम उठा के इस तरफ़ करेंगे। यहाँ पर हमारी तिरछी साइड है और यहाँ पर सीधी साइड है। तो सीधी साइड हमें यहाँ पर मिला लेनी है इस तरह से। और इसको हम हाफ़ इंच ऊपर चढ़ाते हुए रखेंगे क्योंकि हाफ़ इंच हमारा सिलाई में जाएगा। तो पूरा नीचे तक हमें इसे हाफ़ इंच ऊपर चढ़ाते हुए रखना है। और यहाँ पर हम पिन लगा लेंगे जिससे कि हमें मार्किंग करने में आसानी हो। तो पूरा नीचे तक हम पिन लगा लेंगे।
और अभी हम यहाँ पर शोल्डर लेंगे तो शोल्डर मैं ले रही हूँ सेवन इंच, आर्मोल भी मैं ले रही हूँ सेवन इंच। इन दोनों पॉइंट्स को जोड़ते हुए स्ट्रेट लाइन ड्रा कर लेंगे। अभी हम यहाँ पर चेस्ट का fourth part plus two inch margin लेंगे। जितना आपका चेस्ट का साइज़ है उसको फोर से डिवाइड करना है, प्लस टू इंच मार्जिन लेना है। तो मैं ले रही हूँ यहाँ पर इलेवन इंच। अभी हम ऊपर से कमर की लेंथ लेनी है तो वो मैं ले रही हूँ फोर्टीन इंच। स्मॉल साइज़ के लिए फोर्टीन इंच लेना है, लार्ज एक्सेल साइज़ के लिए फिफ्टीन इंच लेना है। अभी ऊपर से ही हम हिप लेंथ लेंगे तो वो मैं ले रही हूँ ट्वेंटी इंच। यहाँ पर भी स्मॉल साइज़ के लिए ट्वेंटी इंच लेना है और लार्ज साइज़ के लिए ट्वेंटी वन इंच लेना है। अभी जहाँ पर हमने कमर लेंथ का निशान लगाया है वहाँ पर हमें कमर का fourth part plus two inch margin लेना है, तो मैं ले रही हूँ नाइन इंच। और जहाँ पर हमने हिप लेंथ का निशान लगाया है वहाँ पर हमें हिप का fourth part plus two inch margin लेना है, तो मैं ले रही हूँ इलेवन इंच। अभी इन तीनों पॉइंट्स को हम जोड़ देंगे और उसके बाद इस निशान को हमें क्रॉस में एक्सटेंड कर देना है नीचे बॉटम तक। अभी हम आर्मोल ड्रॉ कर लेंगे, तो इस लाइन का हमें हाफ लेना है और यहाँ से हम आर्मोल का शेप देंगे। ये हमारा बैक का आर्मोल है और हाफ इंच अंदर से एक और आर्मोल ड्रॉ कर लेंगे। ये हमारा फ्रंट का आर्मोल है। अभी हम नेक की मार्किंग कर लेंगे, तो नेक विड्थ मैं ले रही हूँ टू पॉइंट फाइव इंच और नेक डीप मैं ले रही हूँ फाइव इंच फ्रंट के लिए और बैक के लिए मैं ले रही हूँ थ्री इंच। यहाँ पर भी हम टू पॉइंट फाइव इंच लेंगे और एक बॉक्स बना लेंगे और राउंड शेप दे देंगे फ्रंट नेक के लिए और बैक नेक के लिए भी हम राउंड शेप देंगे। तो मार्किंग हो गई है, अभी हम कटिंग करेंगे। सबसे पहले हम बैक नेक और बैक आर्मोल से कटिंग करेंगे।
तो देखिए हमने कटिंग कर ली है। अभी जो पिंस हमने लगाए हैं उन्हें हम हटा देंगे। तो अभी हमें इसमें से बैक पार्ट को साइड में रख देना है। तो इस तरह से हम इसे ओपन करेंगे और बैक पार्ट को साइड में रखेंगे और इसको फिर से फोल्ड करेंगे फ्रंट पार्ट को। और इसी तरह से साइड के भी दो पार्ट्स हम हटाएंगे बैक पार्ट के। तो बीच के दो पार्ट्स हमें उठा के साइड में रख देने हैं और इसको वापस फोल्ड कर लेना है। और उसके बाद हमें फ्रंट नेक और फ्रंट आर्मोल की कटिंग कर लेनी है। तो हमने फ्रंट नेक और फ्रंट आर्मोल की कटिंग कर ली है। अभी हम इसको ओपन करेंगे। तो इस तरह से ये हमारा फ्रंट का पार्ट आएगा। तो जो साइड की कलियां हैं इन्हें हम अटैच कर लेंगे। तो इसके लिए हमें इसके ऊपर उल्टा रख देना है। दोनों की सीधी साइड हमें अंदर रखनी है और किनारे से सिलाई लगाते हुए अटैच करना है। और सेम इसी तरह से हमें दूसरे पार्ट को भी अटैच कर लेना है। तो देखिए हमने तीन कलियां यहाँ पर फ्रंट की अटैच कर ली है और सेम इसी तरह से बैक की भी तीन कलियां हमने अटैच कर ली है। अभी हम इसको सेंटर से फोल्ड कर लेंगे। और बैक पार्ट को भी फोल्ड करते हुए इसके ऊपर रखेंगे। और यहाँ पर बॉटम में हम इसको बराबर कर लेंगे। तो जो एक्स्ट्रा है उसको हम कट करके इसको लेवल कर लेंगे इस तरह से। अभी यहाँ पर देखिए मैं आपको इसे ओपन करके दिखाती हूँ। इसका घेरा बहुत ही ज़्यादा आया है। ये देखिए अम्ब्रेला कट जैसा ही इसका घेरा आता है। अगर इस घेरे को हम पूरा मेजर करेंगे तो ये यहाँ पर टोटल 50 इंच आया है, मतलब 50 इंच फ्रंट के लिए आया है और 50 इंच बैक के लिए आया है। अभी हम इसको फोल्ड करेंगे और नेक के लिए स्ट्रिप कट करेंगे। तो ये हमने यहाँ पर फैब्रिक का पीस लिया है, इसको हमें फोल्ड करना है और फोल्ड साइड के ऊपर हमें फोल्ड साइड ही रखनी है और फैब्रिक को हम इसके अंदर रखेंगे और यहाँ पर हमें नेक के शेप में मार्किंग कर लेनी है।
अभी हम इसकी कटिंग कर लेंगे और साइड से भी डेढ़ इंच का मार्जिन छोड़ते हुए एक्स्ट्रा कपड़े को हमें कट कर लेना है। तो इस तरह से हमने नेक के लिए स्ट्रिप कट कर ली है। अभी हम स्लीव्स की कटिंग कर लेंगे तो हमने फैब्रिक को फोर फोल्ड किया है। ये देखिए यहाँ पर ओपन साइड है और यहाँ पर फोल्ड साइड है। और ये फोर फोल्ड मैंने लिया है नाइन इंच का, जितना आपका आर्मोल है उससे दो से तीन इंच ज़्यादा लेना है। तो मैंने आर्मोल सेवन इंच लिया था, इसके लिए मैंने यहाँ पर ये फोर फोल्ड नाइन इंच का लिया है। अभी स्लीव्स की लेंथ मैंने टेन इंच ली है, लेंथ आप अपने अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं। अभी यहाँ पर ओपन साइड से थ्री इंच पर हमें मार्क करना है और यहाँ से हमें स्लीव्स का शेप दे देना है। अब यहाँ पर स्लीव्स बॉटम लेंगे तो वो मैं ले रही हूँ सिक्स पॉइंट फाइव इंच। इन दोनों पॉइंट्स को जोड़ देंगे और स्लीव की कटिंग कर लेंगे। तो हमने स्लीव की कटिंग कर ली है, अभी हम इसे ओपन करेंगे और यहाँ पर फ्रंट का आर्मोल ड्रॉ कर लेंगे और इसकी कटिंग कर लेंगे। तो हमने इसकी कटिंग कर ली है। अब यहाँ पर देखिए आपको दोनों की सीधी साइड अंदर की तरफ रखनी है या फिर उल्टी साइड अंदर की तरफ रखनी है। उसके बाद ही आपको फ्रंट का आर्मोल ड्रॉ करना है और इसकी कटिंग करनी है। इससे आपके स्लीव का जो फ्रंट का आर्मोल रहेगा वो आगे पीछे नहीं होगा, दोनों स्लीव्स के आर्मोल बराबर कट होंगे। तो ये देखिए ये हमारे दोनों साइड के दो स्लीव्स। अभी हम स्टिचिंग करेंगे तो फ्रंट नेक बनाने के लिए जो हमने स्ट्रिप कट की है इसे हम इसके ऊपर उल्टा रख देंगे और किनारे से सिलाई लगा देंगे। तो इस तरह से हमने स्ट्रिप को यहाँ पर अटैच कर लिया है। अभी हमें यहाँ पर छोटे-छोटे कट लगा लेने हैं और उसके बाद हमें स्ट्रिप को अंदर की तरफ फोल्ड करके टॉप स्टिच लगा लेना है। तो हमने यहाँ पर टॉप स्टिच लगा लिया है। बाद में हम यहाँ पर हैंड स्टिच करके फ्रंट का नेक बना लेंगे। अभी हम बैक नेक बनाएंगे तो ये हमने बैक का पार्ट लिया है। तो बैक नेक के लिए हमें इसी शेप की स्ट्रिप लेनी है, इसे हमें इसके ऊपर उल्टा रख देना है और किनारे से सिलाई लगा देनी है। उसके बाद हमें स्ट्रिप को रॉन्ग साइड में फोल्ड करके टॉप स्टिच लगा लेना है, जिस तरह से हमने फ्रंट नेक बनाया है उसी तरह से। तो हमने यहाँ पर बैक नेक भी बना लिया है। अभी हम फ्रंट का पार्ट इसके ऊपर उल्टा रखेंगे और शोल्डर्स अटैच कर लेंगे।
तो अभी देखिए स्लीव्स में हम पैटर्न बनाएँगे तो स्लीव्स की जो लेंथ है वो हमारी टेन इंच है। तो स्लीव्स की लेंथ बढ़ाने के लिए हमने ये स्ट्रिप ली है और इस स्ट्रिप की जो लेंथ है वो हमने फाइव इंच ली है और इस स्ट्रिप की जो चौड़ाई है वो हमें स्लीव बॉटम के डबल ले लेनी है। अभी इसमें से एक साइड की स्लीव को साइड में रख देंगे। अभी हमें स्ट्रिप के सेंटर में मार्क कर लेना है। उसके बाद हमें स्ट्रिप के बॉटम को डबल फोल्ड कर देना है इस तरह से। तो हमने बॉटम को डबल फोल्ड कर दिया है। अभी यहाँ पर हमें एक बड़ी सी प्लेट्स डालनी है। तो इस तरह से हमें सेंटर में रखना है प्लेट्स को और इसी तरह से दूसरे साइड में भी प्लेट डाल लेनी है और यहाँ पर हमें सिलाई लगा देनी है। तो हमने यहाँ पर इस तरह से प्लेट डाल ली है। अभी हम स्ट्रिप को इसके ऊपर उल्टा रखेंगे और सिलाई लगा के इसे अटैच कर लेंगे। तो देखिए हमने स्ट्रिप को यहाँ पर अटैच कर लिया है। तो ये हमारा स्लीव इस तरह से आएगा। आप चाहे तो यहाँ पर बटन अटैच कर सकते हैं या फिर इसे ऐसे ही रख सकते हैं। और इसी तरह से हमने दूसरा स्लीव भी रेडी कर लिया है। अभी शोल्डर्स पे हम स्लीव को अटैच करेंगे। तो स्लीव को हमें शोल्डर के ऊपर उल्टा रख देना है और सिलाई लगा के इसे अटैच कर लेना है। इसी तरह से दूसरा स्लीव भी अटैच कर लेंगे। तो हमने दोनों स्लीव को अटैच कर लिया है। अभी इसको उल्टा करके दोनों साइड से फिटिंग कर लेंगे और इसके बॉटम में हमें डबल फोल्ड कर देना है।